मैं आन तोर पर ऐसे इंट्रोज नहीं करता लेकिन मैं इस समय सेकड़ो फीट नीचे गुफा में उतर रहा हूँ जो प्रिथवी में पांच किलो मीटर से ज्यादा गहरी है जाहे हमें ये बसंद हो या ना हो जैसे ही मैं और मेरे दोस्त जमीन को छुएंगे हम यहां भसे रहेंगे अगले साथ दिनों तक मैंने शायद कभी कुछ इतना खतरनाक नहीं किया होगा सबसे पहली चीज हमें बहां से दूर जाना होगा जहां से हम नीचे आये थे क्यों? अगर तूफान आया तो ये जगह बार की चपेट में आ सकती है समुत्र की तरह भर सकती है और हमें डुबो भी सकती है इसलिए हम बेस कैम्प गुफा में आगे लगाने वाले हैं यह काफी अजीब है यहां की दुनिया तो अलग है दोस्ट इस गुफा की एंट्रेंस भले ही सुन्दर है लेकिन दिखावट पर नहीं जाना चाहिए हम सब यह जानते नहीं थे लेकिन अगले साथ दिन हमारी जिंदगी का सबसे मुश्कल समय होने वाला था यह बहुत बुरा आइडिया था ठीक है कुछ घंटों में अंधेरा हो जाएगा बाकी समय अपनी सप्लाइज को जुटाने में लगा दिया इनमें हर बैक का वजन 36 किलो है और जैसकि आप फुटेज में देख सकते हैं हमने लगभग चार घंटे पिताएग इसे पार करना बहुत मुश्किल है हम यह सब हमारे बेस कैम्प तक ले जा रहे हैं और हमारे सवाइवल गाइड जोल की मदद से हमने बिस्तर लटका दिये यह पतली सी रस्ती मेरे बिस्तर को संभालेगी रात का खाना खाया और जोरदार ठंट के लिए तयार हो गए सच कहूं तो मैंने जतना सोचा था यह बिस्तर उससे कहीं ज्यादा कमफिटबल है यह गुफा टू पॉइंट फाइव किलोमेटर गहरी है और हम अभी इसके एंट्रेंस पर ही कैम्पिंग कर रहे हैं कल हमें काफी कुछ एक्स्प्लोर करना है तुम लोगों की मीन कैसी रही बुरी तरह मैं नहीं सोया है बहुत ही उल्जन भरा महाल है गुफा की उपर से लगातार पानी टपक रहा है हमने अपने उपर एक टार्प डाला लेकिन फिर भी पानी हमारे बिस्तरों में आ रहा है मैं एक आइडिया दू चलो अपनी कैम को और बहतर बनाते हैं हमें इन टाप्स को जोड़ देना चाहिए ताकि यहां सोते वक्त हम सूखे रहे बहुत अच्छा इडिया है मैं सिर्फ एक यूट्यूबर नहीं हूँ ठीक है मेरा बिस्तर यहां तक निकलता है कई कोई मजाक है मैं अभी यह भी अपने बिस्तर से निकला था यार और हमें उस समय समझ नहीं आया लेकिन यह गड़ा लगभग 40 फीट गहरा है तो जब शॉन और मैंने सूपर टाप पर काम करना शुरू किया मैक और काल यह देखने गए कि यह गड़ा कितना खतरनाक है वहां उपर मेरा बिस्तर देख सकते हो मैं वही सोया था अब यह देखो क्यूंकि यहां सब कुछ एक जैसा दिखता है और गुफा में हमें ट्रैक करना शायद काफी मुश्किल होगा इसलिए इस मैप पर आप देख सकते हैं कि हमारा बेस कहा है और वो कितनी दूर जा रहा है ठीक है मैं एककल हो ना हूँ ओ यह पागल पन है जब तक बॉइज एक्स्प्योर कर रहे हैं मुझे और शॉन को कैंप पर काम करना पड़ रहा है यहां यह स्लीपिंग बैक क्यों पड़ा है इसमें टॉयलीट जैसी पदबू आ रही थी यह लेसंन नंबर वान किराई के स्लीपिंग बैक्स अमने स्लीपिंग बैक्स क्रीदे क्यों नहीं हम टाप्स को जोड़कर एक बड़ा टाप बना रहे हैं मेरी जिंदेगी अब बस इस रसी के सहारे है और इस बीच मैक और काल अब भी गड़े में थे और आखिर कार वो कुछ समय बाद नीचे पहुँच गए हमें इस वक्त कैम्प पर काम करना चाहिए हम बस ये दिखाना चाहते थे कि कैम्प कितना खदरनाक है हाला कि उन्हें वापस आजाना चाहिए था काल और मैक ये देखना चाहते थे कि वो कितनी गहराई तक जा सकते है लेकिन इन दुनों को नहीं पता था कि ये नदी पूरे गुफा में पहली हुई है जिसका मतलब है कि हमें इसमें पुछ समय बिताना पड़ेगा लो आगए है कैदोगी खाना बन चुका है हाँ बन चुका है सही कहाँ एक नया घर है ना लेट्स गो अब हमारे पास एक चछत है क्या बात है मानना पड़ेगा तुम लोग ने कमाल कर दिया और हमने फार पिट को इस चोटी सी गुफा में रखा है तो क्या कहते हो गरम है काफी कोजी है ये चट्टाने यहां गर्मी को कैद करती है और उपर से आने वाले टॉयलेट को ब्लॉक करती है तो टॉयलेट नही और एक सूखी रात की मींद के बाद हमने जोल हमारे सुवाइवल एक्सपर्ट को मदद के लिए बुलाया ताकि हम गुफा के अंत तक पहुच सकें spoke शुपा के शुर्वात बूर्वाट में हैं और हमारा गोल है किसे पूरी तरह से पार करना और मारा जयां चाहिक यह थो बहुत आप तक कुछ नहीं तेख रहे हैं शाहिक एद दोस्तों अपने पेट अंदर कर यहां मामला टाइट होने वाला है, मुझे नहीं लगता मैं इसमें फिट हो पाऊंगा गुफा की खोज का दिल्चस्प हिस्सा ये है कि आप पत्थरों की दरारों में मुश्किल से फिट हो पाते हो और कभी-कभी आप एक बड़े से चेंबर में होते हो इतना बड़ा कि हम इसे देखने के लिए ये चरना पड़ा अब मैं देख पा रहा हूँ, मज़ा आ गया, ये कितनी चमकदार है, देखो तो ये कितना शांदार है या, प्रोशनी इतनी तेज है कि मैं देख भी नहीं सकते, मैं तो अंधा हो रहा हूँ, ओ नहीं, ओ नहीं, सोचने पर लग रहा है कि शायद हमने इसका सबसे अच्छा इस्तमाल नहीं किया, रास्ता दिखाओ, और इसी तरह हम आगे बढ़े, संभलके, यहाँ पकड़ने क हम सब तैरने वाले हैं कल मैक और काल इसके बारे में मजाग कर रहे थे, लेकिन इस गुफा के एडवेंचर का बाकी हिस्सा एक जमा देने वाली नदी में होता है वैग सूख ही एक तरीका है जिससे हाइपो धर्मिया से बचा जा सकता है हम यह क्यों कर रहे हैं यह जिन्दगी में एक ही बार करने मिलेगा क्योंकि इसके बात तुम मर जाते हो समझे गुफा के अंद तक पहुचने के लिए हमें इस नदी में कूटना होगा और पथरों के बीच से होकर तेजी से भैती नदी को पार करना होगा और साउथानी से इनके बीच से गुजरना होगा धीरे धीरे चलो इससे तुम्हारे पैर पीछे जाएंगे ठीक है मैं नदी में जा रहा हूँ ध्यान से लेफ साइड की दिवारों को फॉलो करो यह बहुत ठंडा है तुम कर लोगे जीमी मैं चाहता हूँ कि तुम पानी से बाहर निकले इसको करना पागल पन है यह कितना ठंडा है क्योंकि जब आप पूरी तरह से ठंडे पानी में दूबे होते हो तो पत्थरों को पकड़ना बेहद मुश्किल हो जाता है तुम पागल पन था मैं जाल चलो मुझे ठर लग रहा है तुम कर सकते हो चाहरी रखो देखो यह कितना मुश्किल है हाला कि यह बड़ा मुश्किल था पर आगे आने वाली मुश्किलों के सामने यह कुछ नहीं हमने कर दिया के, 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 के बॉई, हम 10% काम पूरा कर चुके हैं जिसका मतलब है कि यह बस एडवेंचर की शुरुबात है और अंत तक खौचने के लिए अभी 2 किलोमीटर पाकी है जैसा कि तुम देख सकते हो इस गुफा में 24 घंटे बारिश होती रहती है इसलिए मैं हमारे लिए एक आराम दायक जगा बना रहा हूँ मुझे जानना है कि आगर मैं यहां नहीं होता तो यह सब कैसे बन पाता मैं दावे के साथ क्या सकता हूँ वो गीले पतर में ही सोचा हमें जल्दी चलना चाहिए क्योंकि अब हमारे शरीर गीले हो चुके हैं इसलिए तापान थेजी से गिरने वाला है यह इतना मुश्किल क्यों है सबसे बुरी बात यह है कि हम जितना इस तरफ आगे बढ़ रहे हैं हमें उतना ही वापस अपने क्यांत तक जाना होगा हमारा अगला अब्स्टिकल पानी से बाहर हो सकता है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो आसान होगा यह मकडी का जाल है पर यहां मकडी है ही नहीं इसका मतलब वो हमपर हो सकती है तुमारे उपर उपर है मुझे इन से नफ्रत है यह गुपा एक Mr.Beast वीडियो की तरहा है जितना आगे बढ़ते हो उतना मुश्किल होता है सच के हूँ तो अगर हमारे पास जोल नहीं होता तो मैं जिन्दा नहीं होता और तीन घंटे बाद जोल के पास हमारे लिए बुरी खबर थी पानी बहुत हुचाए और हमने बहुत समय बरबाद किया है और इस मिशन को कल फिर से शुरू करना होगा शॉन हम वापस आ गए जब हम नहीं थे तब तुमने क्या किया उमीद है कि आप कोई गिला नहीं होगा मुझे नहीं पता था तुमने लाइट्स पैक की यह शांदार है ना अफसोस है कि आज हम सिर्फ 20% गुफा ही पार कर पाए लेकिन भरोसा रखना कि हम किसी ना किसी तरह आखिर तक जरूर पहुचेंगे मुझे नहीं लगता ऐसा कभी नहीं होगा हम चौथे दिन आराम कर सकते हैं और फिर पाचमे दिन गुफा के अंद तक जाने की कोशिश करेंगे और देखेंगे वहाँ क्या है तीसरा दिन बहुत मज़ेदार था मैं आपसे कल मिलता हूँ हमारी तीसरी और बुरी रात के बाद अगली सुभा हमारे दिमाग में बस एक ही चीज थी एक गर्म शावर मिल जाए तो अभी मेरी जान बढ़ सकती है हाँ शावर लेना सच में शानदार होगा मैंने शावर नहीं लिया है तीन चार दिनों से जैसा कि आप सोच सकते हैं गुफा के अंदर नहाना आसान नहीं है नदी के तल तक सुरक्षत पहुचने के लिए हमें उस जगह तक हाइक करना पड़ा जहां से हमने शुरू किया था मुझे अपना दिमाग फील हो रहा है मैंने कभी ऐसा पील नहीं किया तेरा सर पूरी तरह से चम गया है अब अपना सिर्ष उखाने के लिए ड्रोन का इस्तमाद करते है अज़ा अज़ा रुको रुको यह एक्चिली काम कर रहा है हाँ यह काम कर रहा है जब तुम्हारे पास ड्रोन हो तो हैर ड्रायर की क्या जरूरत और सूखने के बाद हम अपने आगे की प्लानिंग के लिए जोल के साथ बैठे यह क्या है जोल यह गुफा का मैप है पिशली बार हमें तेज बहाव की वज़े से रुखना पड़ा था लेकिन बारिश धीमी हो गई है इसलिए हमें कल गुफा के अन तक पहुशने का मौका मिल सकता है इसमें बहुत मज़ा आने वाला है पहले हमें कल की तरह कुछ उसी बहाव को पार करना होगा बड़े चटानों से कूटना होगा और खुर्दरी पत्थरों से बचना होगा और अगर हम सब कुछ पार कर पाए तो फाइनली हम खुबसूरत ग्लो वाम चिंबर तक मौश पाएंगे हमें मत बताना कि वो कैसा दिखता है वो हमारा सप्राइज हो गया तो मैं लगता है हम यह कर पाएंगे नहीं यह सब अभी मत सोचो हम कर सकते कल की अच्छी तरह से प्लानिंग करने के बाद हमने अराम किया और अपनी एनरजी वापस पाने के लिए फीस्टिबल स्मोर्स बनाएं सब लोग चीर्स ओ जोल अपना पहला फीस्टिबल स्मोर्स खाने वाला है यह अच्छा है तुम्हें अच्छा लगा? अच्छा लगा हमने चॉकलेट को पहले क्यों नहीं निकाला? अब यह दस गुना ज्यादा मज़िदार हो गया तीसरे दिन के एक्सपीरियंस और फिल्मिंग पर कम ध्यान देने की बज़ह से हम सब तेजी से आगे बढ़ पा रहे थे यह पानी ठंडा है बिलकुल कल की तरह है और अपने सवाइवल के चांसिस को बढ़ाने के लिए हम जोल के साथ एक और सवाइवल एक्सपर्ट को भी लाए तीसरे दिन हमें यहीं पर रुपना पड़ा था अब हम कैसा कर रहे हैं? हम बहुत बैतर कर रहे हैं हमारे पीछे पूरी तरह से अंधेरा है हम कहां जाए यह जगे नेरो होती जा रही है धारा भी तेज है तो हम दिवारों का सहरा लेकर चड़ने की कोशिश करेंगे तो चलो शुरू करते हैं पहली चट्टान पर तू दो खोने के आस पास भी कुछ अच्छी चट्टाने हैं जिनका सहरा ले सकते हो यहां कितना अंधेरा है अब कोई बेश नहीं है मेरे पैर जमीन से बहुत उपर है क्योंकि हम जमीन तक नहीं पहुँच पा रहे और फिर यह बहुत असान हो जाएगा मैं अंदर जाओ हां होल में यह आज तक का सबसे खतरनाक चालेंज होगा हम गुफा के पहले से कहीं ज्यादा गहराई में हैं और अब हम हमारे पहले आप्स्टिकल के करीब पहुचने वाले हैं असल में पानी बार बार घूम रहा है तो अगर तुम इसमें गिरते हो तो यह तुम्हें नीचे ले जाएगा और वहीं रोकेगा अगर हम गिर गए तो मर जाएंगे हां तो मौत का खत्रा है मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि हमें यह सब करना पड़ेगा बहुत अच्छे हां यहां पर अब मैं अपना पैर यहां रखो मिलकुल ठीक है केविंग जितना सोचा उससे ज्यादा मुश्किल तो अंदाजा लगा सकते हो कि यह नदी कितनी ताकतवर है इसने पूरा गुफा बनाया है और हम गुफा जितने ताकतवर नहीं है मैं तो मुश्किल से इंसान जितना ताकतवर हूं हमारी खुशकिसमती है कि इस एटवेंचर को काल लीट नहीं कर रहा बलकि हमारे पास जोल है जो अवेंजर्स से कम नहीं और यह साबित करने के लिए कि वो कितना बड़ा एक्सपर्ट है उसने हम पर फ्लेक्स करने के लिए एक चटान से कूट कर दिखाया ओ माइ गॉड तुम पागल हो कौन है जो थोड़ा पागल है कोई तो है जो करना चाहता होगा मैं पागल हूँ यह मत कहना कि तुम्हें भी यह करना है क्या बोल रहे हो मैं अभी करना हूँ दोस्त चलो जो गुड लख मैक जिमी ने मुझसे अब तक जो भी करवाया उसके सामने यह कुछ भी नहीं है त्री जू वान क्या तुम यह करोगे नहीं आगे बढ़ते हैं वरना हम आखिर तक नहीं पहुचेंगे ओ माइ गॉड हमेशा हम पानी के भाव के उल्टा ही क्यू जाते हैं मैं शायद इसमें बहे जाओं मुझे शायद हर ही मानने नी चाहिए पानी के नीचे नुकीले पत्थर है तुम हने देख नहीं सकते तो संभल कर चलना ओ माइ गॉड पानी और गहरा हो रहा है मैं नहीं कर सकता मुझे पैर किसी चीज़ पर रखने होंगे और अगर नुकीले पत्थर काफी नहीं थे तो हमारे हर कदम के साथ ब्रो मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा यह डरावना है यह गुफा और भी अंधेरी टाइट और खतरनाक हो गई इससे हमने सोचना शुरू कर दिया क्या हम सच में फिनिश लाइन तक पहुच भाएंगे मैं बस मैं थर्क्या हूँ यह गुफा अब और भी मुश्किल होने वाला है और मुझे आप सबको कुछ दिखाना है जोल मुझे तुमारा बैग देना थैंक यू पता है तुमारे बैग में अब तक क्या था नहीं मुझे इसके बारे में नहीं बता ब्रैंड न्यू मिस्टर बीस्ट लाब स्वर्म मैं इमानदारी से कहूँगा जैसा कि आप देख सकते हैं जो मैंने पिछले पाच घंटों में जहला है मैं इस वक्त इसके बारे में कुछ बताने की हालत में नहीं हूँ तो एक महीने बाद जब हमने ये शूट किया तब मैंने पूरा गुफा का सेट बनाया अपना फ्यूचर जिमी का नेम टैग पहना और फिर कहा हेई मैं फ्यूचर जिमी और मैं आपको हमारे नए टॉइस के बारे में बताऊँगा मिस्टर बीस्ट लाब स्वर्म ये collectible toys है जिसमें 119 से ज्यादा unique characters है जिन्हें आप collect कर सकते हैं और cool बात है कि पता करने के लिए कि आपको कौन सा character मिला है आप इस tube में पानी डालते हो इसे हिलाते हो और swarms आपकी आँखों के सामने आ जाते हैं और product का demo दिखाने के लिए हमने इस swarm tube का एक बड़ा version भी बनाया है इस tube को पानी से भर दिया आपको इतना पानी नहीं चाहिए होगा क्योंकि ये एक बड़ा tube है ठीक है अब ये पानी से भर गया है तो मैक इस tube को shake करेगा मुझे लगता है इतना काफी होगा ना जोल ये तुम रख सकते हो और ये तुम्हारा काल को क्या मिलेगा मेरे पास सिर्फ दो हैं सिर्फ स्वाम्स ही नहीं हमने ये action figure panthers भी बनाये हैं जो इन briefcases में आते हैं और एक mutator जो स्वाम्स की तरह ही खरीदने पर बहुत ही शांदार तरीके से reveal होता है ये मुझे काम मिलेंगे काफी अच्छा सवाल है Mr.Beast के lab toys अब दुनिया भर में हर जगा अवे लेबल हैं जहां से आप खिलोने करीदे हैं ये release हो चुके हैं अभी खरीदिये और गुफा में और भी कठिन सफर के बाद हम आखिरकार glow warm chamber तक पहुँच ही गए या हमारी महनत बेस ना हो तो ठीक है टीम glow warm chamber में आपका स्वागत है ये कमाल का है दोस्तों ये धर्दी जैसा बिल्कुल नहीं लग रहा है जो रोशनी आप यहां देख रहे हैं वो असल में छोटे छोटे बायो लुमिनेसंट glow warm से बनती है ये तो milky way galaxy जैसा लग रहा है वाव इस पल ने और इस view ने सच में हमारे track को satisfying बना दिया है glow warm तक पहुचना वागई ट्रिप के लायक था लेकिन हमारा सफर अभी खपन नहीं हुआ था क्योंकि हमें एक base cam तक वापस जाना था तेज 6 शुरू होने वाला है पूरा ट्रिप बहुत लंबा चला वापस पहुचने से पहले हमारा चटा दिन शुरू हो गया था शान कैसे हो दोस्तों मुझे तुम सब की चिंदा हो रही थी फाइनली हम आगे चलो चलते हैं हमारे पास आग के पास बैट कर खुद को गरम करने और कुछ खाना खाने की ही एनरजी बची थी ये बहुत ही रोमान चक दिन था मैं आप सब से कल मिलता हूँ या फिर शाद आज ही आज छटा दिन है हो सकता है मुझे नहीं पता इतनी लंबी और ठका देने वाली ट्रिप के बाद भी मैं कुछ भी कर लूँ लेकिन मुझे सोने में बहुत प्रॉबलम हो रही थी मैंने साथ दिन एकांथ में बिताए साथ दिन जिन्दा दफन होकर बिताए और साथ दिन एक राफ्ट पर और सच कहूं तो मुझे लगता है यह उन सबसे ज्यादा मुश्किल है तुम हमेशा गीले और ठंडे रहते हो मेरा शरीर बार-बार इन कठोर पत्थरों से टक्रा रहा है और दर्द हो रहा है 90% समय यह गुफा बस खतरनाक ही होती है लेकिन सच कहूं तो जिमी, यो, काल, मुझे देख सिकते हो यह दुनिया की सबसे तेज स्टॉच है इस गुफा में कुछ मस्दार पल भी थे तीन सो फीट नीचे रैपिड्स को पार करना हम सब का मिलकर बिस्तरों में हसना सारी मुश्किले इसके लायक है जब आप अच्छे लोगों के साथ होते हो चलो वेल जैसी आवाजे निकालें यह गीली, धंडी, पत्थरों से भरी हुई मुश्किल गुफा हमारी जिन्दगी का सबसे खूबसूरत सफर बन जाता है हम तब तक नहीं जा सकते जब तक सब कुछ साफ नहीं हो जाता और सब कुछ से मेरा मतलब है सब कुछ चलो यहां से निकलते हैं और गुफा के शुरुबात में वापस पहुचने के बाद बहार की दुनिया कितनी अच्छी लग रही है हमारे पास जोल के लिए एक और सप्राइज था जाने से पहले जोल तुम्हें थैंक्यू कहने के लिए हम तुम्हें 50,000 निउजनेंड डॉलर्स दे रहे हैं तो ये हर इंसान के लिए 10,000 है जन्हें तुमने जिंदा रखा ओ गॉश थैंक्यू सो मच जिमी चलो चलते हैं जूल अब ये सब निप्टा लिया है तो चलो चलते हैं साथ लंबे दिनों के बाद हम आखिरकार घर जा रहे हैं